हेलो दोस्तों, मैं सुमन, स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर। तो हमने बात कर ली थी यहाँ पे थर्टी क्वेश्चन की, और ये थर्टी क्वेश्चन आपका बिहार टीचिंग जो है आपके, तो बिहार टीचिंग से संबंधित जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हुए हैं उन्हें लेकर बात कर रही हूँ मैं। यहाँ पर बात करूँ कि इस क्वेश्चन इसमें और क्लास में कहाँ से और किस एरिया से क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं, तो ये आपका रहने वाला है। मैं लेकर चल रही हूँ जो बिहार का बीपीएससी जीके जीएस की जो बुक है, सारी प्रीवियस ईयर इसमें है, जितने भी वहाँ पे पेपर करवाया गया है उसी से संबंधित इसमें सारे पेपर होंगे, ठीक है, बीपीएससी से। और बात करूँ यहाँ पर तो ये जो क्लास है तो ये थर्टी क्वेश्चन आपके हो चुके हैं जो कि बिहार के आ, बिहार के जीएस से संबंधित है। तो ये बिहार का जीएस है, स्पेशली ये क्लास जो है बिहार का जीएस है, जो कि आपका कहा गया है उसमें कि बिहार की जीएस भी होनी चाहिए। तो बिहार के जीएस में ये आपका डेली आपको तीस क्वेश्चन का करवाऊंगी। दूसरी बात करूं, अलग से एसएसटी की क्लास और जीएस की क्लास जो मैं ले रही हूं वो भी आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक हो चुका है एसएसटी में, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर पेपर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक आप जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। इसके अलावा आपको बताऊं मैं तो करंट अफेयर की भी जल्द ही शुरू कर दूंगी, ठीक है। बात करें अगर तो यहाँ पे अभी आपकी जो क्लास मैं ले रही हूँ तो इसमें आपका बिहार जीके शुरू किया है मैंने, जीके और जीएस, और दूसरा मैंने शुरू किया है एसएसटी का, जिसमें अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक आपका प्रैक्टिस हो चुका है। साथ ही साथ उसके डिटेल्स भी हम देखते हैं ताकि जो उसके अलावा भी कोई क्वेश्चन बनता है तो आप परेशान ना हो, ठीक है, आपका क्वेश्चन हल हो जाए। तो अभी तक जिन्होंने भी ये क्लासेस नहीं देखी जाकर देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि क्लासेस आपको टाइम से मिलती रहे, नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर बेल आइकन दबा लेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करके उन्हें भी जोड़ लीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं हम पहले क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन है, 1946 ईस्वी में गठित अंतरिम सरकार के मंत्रिमंडल में श्रम विभाग किसे सौंपा गया था? ये श्रम विभाग था जगजीवन राम को दिया गया था। किसे? जगजीवन राम को। तो ये बात करें यहाँ पर अगर, तो यहाँ पे बात करते हैं 2 सितंबर 1946 को एक ब्रिटिश उपनिवेश से एक स्वतंत्र गणराज्य में देश के संक्रमण की निगरानी के लिए भारत की अंतरिम सरकार का गठन किया गया था। ठीक है, कब? 2 सितंबर 1946 को।
अंतरिम सरकार में जवाहरलाल नेहरू को कार्यकारी परिषद का उपाध्यक्ष बनाया गया था। विदेश मामले और कॉमनवेल्थ संबंध, जबकि बिहार के जगजीवन राम कौन थे? बिहार के बिहार के रहने वाले थे जगजीवन राम, जो कि एक श्रम विभाग के अध्यक्ष बनाए गए थे। तो यहाँ पे बात करें, ये क्वेश्चन आपका इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे बिहार की बात हो रही है, तो श्रम विभाग में कौन थे? बिहार के जगजीवन राम थे। बात आई समझ में? ठीक है, अगला बात करें तो अगला क्वेश्चन है आपका, अगला क्वेश्चन है बिहार के आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 की बात है ये तो, लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें तो रियलिटी में यहाँ पे 2022-23 का होना चाहिए, इसलिए करंट अफेयर का क्वेश्चन है और इसे हम नहीं लेंगे। जितने भी यहाँ पर अगर करंट अफेयर के क्वेश्चन होंगे उन्हें हम पढ़ेंगे नहीं, ठीक है, क्योंकि फालतू में पढ़ने से क्या फ़ायदा, आपको पढ़ना जब 2023 का है, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आपका 2023 का था, 22-23 का ही पढ़ना होगा। दूसरा क्वेश्चन है आपका 33, शहरीकरण के बढ़ते स्तर के अनुसार बिहार के निम्न जिलों का सही क्रम बताइए, यानी शहरीकरण के बढ़ते हुए स्तर बताना है। तो इसमें देखा जाए पहला है नालंदा, मुंगेर, पटना। ये क्या है? शहरीकरण बढ़ते हुए शहरीकरण के स्तर हैं। सबसे पहला क्या है? नालंदा है, फिर आपका क्या है? मुंगेर है, उसके बाद आपका पटना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, यहाँ पर एक चीज़ पॉइंट आपको ध्यान देने वाली बात है जो कि मैंने कल की क्लास में भी करवाई थी। यहाँ पे बात करें अगर बिहार में सर्वाधिक शहरीकरण पटना का है चौवालीस पॉइंट तीन परसेंट तथा सबसे कम किसमें है? समस्तीपुर का शहरीकरण है। सबसे ज़्यादा अगर पूछा जाएगा तो पटना का है शहरीकरण और सबसे कम पूछा जाएगा शहरीकरण तो ये हो जाएगा आपका बिहार का समस्तीपुर, ठीक है। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार का शहरीकरण 11.3 परसेंट था, लेकिन वर्तमान में कितना हो गया? ये बढ़कर तीन परसेंट बढ़ गया है, चार परसेंट। तो चार परसेंट अगर प्लस कर देंगे तो कितना हो जाएगा? पंद्रह पॉइंट तीन परसेंट, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, वित्तीय वर्ष बाईस तेईस के लिए राजकोषीय घाटा बिहार के जीएसडीपी क्या है? जीएसडीपी होने का अनुमान क्या है, कितने परसेंट होने का अनुमान है जीएसडीपी बिहार का 2022-23 के राजकोषीय घाटा, ठीक है। तो ये है आपका 3.47 परसेंट, 3.47 परसेंट ये राजकोषीय घाटा है बिहार का जीएसडीपी का 3.47 परसेंट है, जो पिछले वित्तीय वर्ष 2.97 परसेंट था, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका विकल्प, वह विकल्प चुनिए जो बिहार की सात निश्चय भाग, सात निश्चय भाग दो योजना का हिस्सा नहीं है। तो ये है आपका सभी के लिए वायु मार्ग, ये सात निश्चय भाग में नहीं शामिल है, बल्कि इसमें युवा शक्ति बिहार की प्रगति शामिल है, सशक्त महिला सक्षम महिला भी शामिल है, हर खेत में सिंचाई का पानी भी शामिल है। लेकिन सभी के लिए वायु मार्ग जरूरी नहीं, सभी के लिए वायु मार्ग कैसे हो सकता है बताइए, तो सभी के लिए वायु मार्ग पॉसिबल नहीं है, तो ये यहाँ पर शामिल नहीं है और यही आपका आंसर हो जाना है। अगले क्वेश्चन की बात करें, अच्छा यहाँ पे कौन कौन है सात वो निश्चय, तो यहाँ पे देख लीजिए वो सात निश्चय कौन कौन सा है। पहला है युवा शक्ति बिहार की प्रगति, दूसरा है सशक्त महिला सक्षम महिला, हर खेत में सिंचाई का पानी, स्वच्छ ग्राम ग्रामीण समृद्धि, इसकी बात की गई है, स्वच्छ शहर विकसित शहर, स्वच्छ ग्राम ग्रामीण समृद्धि, आसान कनेक्टिविटी यानी सरल तरीके से क्या करना, जो है कनेक्टिविटी करना यानी संबंध, सभी के लिए अतिरिक्त स्वास्थ्य सुविधा की बात की गई है, वायु मार्ग की बात नहीं की गई है। तो ये सात निश्चय विभाग हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, प्रति व्यक्ति आय के अवरोही क्रम में क्या पूछा है, अवरोही क्रम में बिहार राज्य के जिलों का सही क्रम चुनिए। तो अवरोही क्रम की बात की है तो सबसे पहले क्या हो जाएगा, प्रति व्यक्ति आय के अवरोही क्रम में बिहार राज्य के जिलों का सही क्रम पूछा है प्रति व्यक्ति आय के आधार पर, ठीक है। तो सबसे कम किसका है, नवादा का, उसके बाद किशनगंज, फिर उसके बाद आता है पूर्वी चंपारण, फिर आता है अररिया और शिवहर। अररिया उत्तर, उत्तर में है, बिहार के उत्तर में है, और पूर्वी चंपारण जो है आपका बिहार के जो है, जो पश्चिमी चंपारण उसके पूरब में पड़ता है, है ना। फिर आपका किशनगंज आता है, नवादा, नवादा सबसे पहले आ जाएगा, फिर किशनगंज आएगा, फिर पूर्वी चंपारण, फिर अररिया, फिर शिवहर आएगा, ठीक है।
बात करें हम यहाँ पर तो नवादा में कितना है? तेईस पॉइंट फोर हज़ार, ठीक है। किशनगंज में तेईस पॉइंट दो हज़ार, यानी ये अवरोही क्रम है, घटते हुए क्रम में है। तो सबसे ज़्यादा किसमें है? कहाँ पर? नवा, नवादा में, फिर आपका किशनगंज में है, फिर आपका पूर्वी चंपारण में है, फिर आपका अररिया में है, फिर आपका शिवहर में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, अच्छा यहाँ पे बात करें प्रति व्यक्ति आय के मामले में शीर्ष स्थान किसका है? तो ये पटना का है। पटना में कितना है? एक सौ इकतीस पॉइंट एक हज़ार, जबकि सबसे कम प्रति व्यक्ति आय कौन सा जिला है? तो ये शिवहर है। पहला है आपका पटना सबसे ज़्यादा और शिवहर सबसे कम है उन्नीस पॉइंट सिक्स थाउजेंड, छः हज़ार, ठीक है, उन्नीस पॉइंट छः हज़ार है। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले में सबसे अधिक सोने का भंडार मिला है? तो ये हो जाएगा आपका जमुई जिला, जमुई। और जमुई जिले में देश के सबसे बड़े भंडार सोने का खोजा गया है, ठीक है। यहाँ पे बात करें अगर तो जमुई जिले में 27 टन खनिज युक्त अयस्क सहित लगभग 222.88 मिलियन टन सोने का भंडार मौजूद है। कितना? 222.88 मिलियन टन। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले को सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है? तो ये सिल्क सिटी कौन है? भागलपुर, ठीक है, भागलपुर बिहार। बात करें यहाँ पर, बिहार प्राचीन काल से ही रेशम निर्मित कपड़े के लिए जाना जा रहा है। राज्य में कौन है? भागलपुर और आसपास के क्षेत्र में भी सूती रेशम उद्योग की अधिकतर इकाइयाँ हैं। भागलपुर को सिल्क सिटी के रूप में जाना जाता है या टसर सिल्क विश्व में जाना जाता है, यहाँ का जो टसर सिल्क है, ठीक है। बिहार राज्य का कुल भौगोलिक क्षेत्र कितना है? तो ये नाइन कितना है? नौ लाख इकतालीस हजार तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। कितना है? नौ लाख इकतालीस हजार, ठीक है। नौ लाख क्या है यहाँ पे मैं बात करूं तो ये आपका हो जाएगा चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। कितना? चौरानवे हजार, चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है। नौ लाख नहीं होगा, बोलने में थोड़ी सी गलती हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे नौ, चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ किलोमीटर हो जाएगा, वर्ग किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है। अगर बात करें तो ये है भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना होगा? तो भारत के कुल क्षेत्रफल का दो पॉइंट छियासी परसेंट है। कितना? दो पॉइंट छियासी परसेंट है भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का। क्षेत्रफल के आधार पर बिहार तेरहवां सबसे बड़ा राज्य है। कहीं कहीं पर बारह अभी आता है, अगर तेरह ऑप्शन में नहीं है तो आप बारह को ही लगाएंगे। तथा जनसंख्या के आधार पर कौन से नंबर पर है? जनसंख्या के आधार पर ये कितने, कौन से नंबर पे? तीसरे नंबर पे। पहले नंबर पर कौन है? तो उत्तर प्रदेश है। कौन है? उत्तर प्रदेश। ठीक है, बात करें हम अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? ये कहा जाता है कोसी नदी को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह बहुत ज़्यादा जो है बाढ़ जब आता है तो इससे बहुत ज़्यादा जन हानि की, जन धन की जो भी हानि होती है बहुत ज़्यादा होती है। तो यहाँ पे बात करें इसका उद्गम कहाँ से होता है? कोसी नदी का उद्गम चीन के अधीन, यानी चीन के अधीन जो तिब्बत है ना, तिब्बत से होता है, जहाँ अरुण कोसी नदी अपनी सात सहायक नदियों के सुत कोसी, तांबा कोसी, तलख, दूध कोसी, भोटिया, अरुण तामोर, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात से मिलकर बनती है कोसी नदी। कोसी नदी अंत में तीन नदियों में क्या करता है? बट जाता है। कौन कौन से? तमुर, अरुण और सुनकोसी। यह नदी अपने मार्ग परिवर्तन के लिए जानी जाती है, इसीलिए इसे बिहार का क्या कहा जाता है? शोक कहा जाता है। यह नदी बिहार के खगड़िया जिले में, कौन, कहाँ पर? खगड़िया जिले में, बिहार के खगड़िया जिले में गंगा नदी में समाहित होते जाती है। तो यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि जो सोन नदी, जो कोसी नदी है वो कहाँ पर जाकर बिहार में गंगा नदी से मिलती है? तो ये आंसर हो जाएगा खगड़िया जिले में। ठीक है, बात आई समझ में? तो बात करते हैं, ये उत्तर बिहार की एक नदी है। अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार के किस जिले में तेलहर कुंड जलप्रपात स्थित है? तेलहर कुंड जलप्रपात आपका कहाँ पर है? तो ये कैमूर में है। ठीक है, यहाँ जैसे ये आपका मान लीजिए बिहार का मैप है ना ऐसे, तो कैमूर आपका यहाँ पर देखने को मिलता है। तो ये कैमूर में ही आपका तेलहर कुंड जलप्रपात है। बात करें ये है क्या चीज़, तो तेलहर कुंड अथवा तेलहर जलप्रपात बिहार के कैमूर जिले में भभुआ अधौरा मार्ग पर स्थित है। कहाँ पर? भभुआ अधौरा मार्ग पर। यह प्रपात दुर्गावती नदी के उद्गम के पास रोहतास पठार में स्थित है। कहाँ पर? रोहतास पठार में। इस झरने की खास बात यह है कि इसका पानी हमेशा ठंडा रहता है। किसका? तेलहर जलप्रपात के पानी का जो, जो है जल हमेशा ठंडा रहता है। और ये रोहतास पठार से में स्थित है, दुर्गावती नदी के उद्गम से, ये उद्गम के पास होता है ये। ठीक है, बात करें वर्तमान समय में यह कर, स्थान पर्यटकों में काफ़ी लोकप्रिय, यानी पर्यटक यहाँ पर जाते हैं। इस जलप्रपात पर करमच, करमचट बांध भी बना हुआ है। तो पूछ सकता है आपसे कि करमचट बांध किस जलप्रपात पर स्थित है बिहार में, तो ये हो जाएगा आपका तेलहर कुंड या फिर तेलहर जलप्रपात, जो कि आपका किस जिले में है? कैमूर जिले में भभुआ अधौरा मार्ग पर। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार का चौरी चौ, चौरी विद्रोह किस वर्ष हुआ था? तो बिहार का जो चौरी विद्रोह हुआ था ये सत्रह सौ अंठानवे में हुआ था। ठीक है, सत्रह सौ अंठानवे में जो है सत्रह सौ अंठानवे या सत्रह सौ पंचानवे से अठारह सौ ईस्वी में हुआ था ये चौरी विद्रोह बिहार का। तो ये डेट आप ध्यान में रखेंगे सत्रह सौ अंठानवे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष उड़ीसा को बिहार से अलग किया गया था? तो ये किया गया था 1936 को। ठीक है, 1936 को अलग किया गया था 22 मार्च 1936 को। ठीक है, बात करें यहाँ पर अगर नहीं, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये अलग जो हुआ था बिहार से, तो ये एक अप्रैल को अलग हुआ था। ठीक है, एक अप्रैल को। लेकिन ये 22 जो है मार्च क्या है, तो ये भी हम बात करते हैं, अभी पता चल जाएगा। देखिए, एक अप्रैल 1936 से उड़ीसा प्रांत को बिहार प्रांत से अलग कर दिया गया और एक नया राज्य बनाया गया। तो बिहार दिवस कब पूछेगा कि उड़ीसा दिवस कब मनाया जाता है, तो ये एक अप्रैल हो जाएगा, क्योंकि एक अप्रैल 1936 को उड़ीसा को बिहार से अलग करके एक नया राज्य बनाया गया। और 22 मार्च 1912 को बिहार और उड़ीसा बंगाल को अलग किया, मतलब बंगाल से अलग किया गया था। इसलिए बिहार को जो दिवस मनाया जाता है ये 22 मार्च को मनाया जाता है। आ, बात करें यहाँ पे झारखंड को एक पूर्ण राज्य के रूप रूप में 15 अगस्त 15 नवंबर 2000 को जो है झारखंड को अलग किया गया बिहार से। ठीक है, कब? 15 नवंबर 2000 को बिहार से अलग करके एक नया राज्य बनाया गया। अगला क्या है यहाँ पर, इस विद्रोह का संबंध चुआड़ विद्रोह से है। सत्रह सौ अंठानवे से सत्रह सौ निन्यानवे में दुर्जन सिंह और लाल सिंह द्वारा यह विद्रोह किया गया था। दुर्जन सिंह पूछेगा चौरी विद्रोह से संबंध किसका है? तो दुर्जन सिंह और लाल सिंह का है, ठीक है, जिसे ब्रिटिश सेना द्वारा क्या किया गया था? कुचल दिया गया था। यानी ये जो भी विद्रोह हुआ था ब्रिटिश सेना ने असफल कर दिया था, ठीक है। यहाँ अगर बात करें तो सत्रह में बंगाल के जंगल मंगल के आदिवासी महल, जंगल महल के आदिवासियों ने ब्रिटिश के खिलाफ जल जंगल के बचाव के लिए, शोषण से मुक्ति के लिए यह विद्रोह किया था। किसने? जंगल महल के आदिवासियों ने किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बिहार में तुर्क सत्ता का वास्तविक संस्थापक कौन था? जो तुर्क सत्ता था उसकी स्थापना किसने की थी बिहार में? तो ये किया था इब्न बख्तियार खिलजी ने, इब्न बख्तियार खिलजी ने। तो बन, वह बनारस तथा अवध क्षेत्र के सेनापति मलिक हुसामुद्दीन का सहायक था। कौन? बख्तियार खिलजी। बारहवीं से तेरहवीं शताब्दी, ठीक है, तो हुसामुद्दीन का सहायक था। बारहवीं से तेरहवीं शताब्दी में बिहार में कर्मनाशा नदी के पूर्वी तट पर, ठीक है, सैनिक अभियान किया। उस समय वहां पर सेन वंश शासक लक्ष्मण सेन था, ठीक है, बिहार में कर्मनाशा नदी के पूर्वी ओर, ठीक है ना, कौन था? लक्ष्मण सेन था। और पाल की पहली महत्वपूर्ण सफलता उदंतपुरी, बिहार शरीफ जिसे कहते हैं, की विजय थी, ठीक है। ग्यारह सौ अंठानवे ईस्वी में संपन्न हुई। बख्तियार खिलजी ने ऐबक की संप्रभुता औपचारिक रूप से स्वीकार की, मगर व्यवहार में वह अपने विजित क्षेत्रों का शासक बना रहा। बख्तियार खिलजी ने अपनी राजधानी किसे बनाई थी, ये भी पूछता है, तो ये लखनौती को बनाया था। अगला क्वेश्चन है, बिहार के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो पहले भारतीय गवर्नर सत्येंद्र प्रसन्न सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा थे। बिहार के पहले भारतीय गवर्नर सत्येंद्र प्रसन्न सिन्हा थे, ठीक है। बात करें यहाँ पे मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड प्रस्ताव के आधार पर बने भारत सरकार अधिनियम 1919 को हाउस ऑफ लॉर्ड्स में पारित करवाया गया। 1920 में इन्हें बिहार और उड़ीसा का गवर्नर नियुक्त किया गया था। ब्रिटिश शासन में इस पद पर आसीन होने वाले पहले भारतीय थे। 1920 में बिहार और उड़ीसा के गवर्नर बने। बिहार के ऋतिक आनंद ने ब्राजील में आयोजित चौबीसवें summer deaf summer deaf badminton Olympic में, क्या है, समर डेफ बैडमिंटन ओलंपिक में भारत के लिए कौन सा पदक जीता? तो ये ऋतिक आनंद ने जीता। क्या आपका स्वर्ण पदक जीता? बिहार के ऋतिक आनंद ने जीता है ये स्वर्ण पदक, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, हाल ही में बिहार में किस, अच्छा ये 2022 में अगर किया गया है तो ये आपका कहाँ, 2023 का आपको जो है क्वेश्चन करना है, आपका करंट अफेयर आना चाहिए। लेकिन यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके बारे में भी कि बिहार में किस स्थान पर उत्तर भारत का पहला बर्ड रिंगिंग स्टेशन खोला गया है, तो ये खोला गया है भागलपुर में बर्ड रिंगिंग स्टेशन उत्तर भारत का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से किसमें बिहार में गिद्ध संरक्षण योजना शुरू की गई है? तो ये किया गया है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व के द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर जो है, अगला क्वेश्चन है आपका, सूची मिलाना है, सूची वन को सूची दो से मिलानी है। बिहार के राज्यपाल, बिहार के न्यायाधीश और बिहार के मुख्यमंत्री कौन हैं, बिहार के जो है मुख्य चुनाव अधिकारी कौन है, ये देखना है, ठीक है। अगर बात करूं मैं यहाँ पर तो यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पर, हाँ अब दिख रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करूँ मैं तो बिहार के राज्यपाल कौन है? राज्यपाल हैं आपके फागू, श्री फागू चौहान। बिहार के राज्यपाल कौन है? श्री फागू चौहान। बिहार के मुख्य न्यायाधीश कौन है? मुख्य न्यायाधीश है श्री संजय करोल। संजय करोल क्या हैं? बिहार के मुख्य न्यायाधीश हैं। बिहार के मुख्यमंत्री सबको पता है नीतीश कुमार हैं, ठीक है ना, नीतीश कुमार है बिहार के मुख्यमंत्री। बिहार के मुख्य चुनाव अधिकारी कौन है? तो ये हैं श्री एम आर श्रीनिवास, ठीक है। तो मुख्य चुनाव अधिकारी श्री एम आर श्रीनिवास हैं। बिहार के मुख्य न्यायाधीश संजय करोल हैं। बिहार के और राज्यपाल जो हैं ये हैं आपके फागू चौहान, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अच्छा यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तीसरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार से किसे 2022 में दादा साहेब फाल्के, 2022 में दादा साहेब फाल्के भारतीय टेलीविजन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो ये है दीप श्रेष्ठ। दीप श्रेष्ठ को भारतीय टेलीविजन, भारतीय टेलीविजन पुरस्कार से सम्मानित किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, दीप श्रेष्ठ हैं जिन्हें सम्मानित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अच्छा ये आर्थिक सर्वेक्षण का 21-22 का है तो इसे हम नहीं देखेंगे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पर बिहार में खादी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? बिहार में खादी ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है मनोज तिवारी, ठीक है, मनोज तिवारी हैं।
वर्तमान में लोक गायिका, युवा लोक गायिका मैथिली ठाकुर बिहार में खादी की ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त की गई हैं। वर्तमान में कौन है? वर्तमान में अब बनी है मैथिली ठाकुर, ठीक है, जो कि खादी की ब्रांड एम्बेसडर बनी है बिहार की। बात करें अगले क्वेश्चन की, अगला क्वेश्चन है आपका, सीता माता की विश्व की सबसे सम, लंबी मूर्ति दो सौ इक्यावन मीटर का निर्माण बिहार के किस जिले में किया गया है जाएगा? तो ये सीतामढ़ी, याद करना आसान है। तो सबसे विश्व की सबसे लंबी मूर्ति दो सौ इक्यावन मीटर का निर्माण बिहार के सीतामढ़ी जिले में किया जाएगा। और यहाँ पे बात करें इसका, इसमें लागत कितनी आने वाली है, तो ये आने वाला है आपका 400 करोड़ रुपए की लागत से इस मूर्ति का क्या किया जाएगा, निर्माण किया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार में डीएनए की सत्ता, सॉरी बिहार में एनडीए की सत्ता, ठीक है, बिहार में एनडीए की सत्ता, मेरा ना दिमाग साइंस में जा रहा है, एनडीए की सत्ता जो है, सत्ता दल में कौन हिस्सेदार नहीं है, यानी कौन शामिल नहीं है एनडीए की सत्ता में, शामिल कौन नहीं है? तो बात करें यहाँ पर, ये है आपका आरजेडी, आरजेडी, ठीक है, आरजेडी शामिल नहीं है किसमें, एनडीए की सत्ता दल में, ठीक है ना। तो बात करें यहाँ पर कि आरजेडी बिहार में एनडीए की सत्ता में शामिल नहीं है, इसके अलावा कौन शामिल है? तो इसके अलावा जितने भी है, बीजेपी है आपका, बीजेपी हो गया, ये शामिल है, जेडीयू शामिल है, एचएएम शामिल है। तो बीजेपी हो गया, H A M, H A M, J D U, ये सभी शामिल हैं, ठीक है ना। बात करें हम अगर तो एनडीए सरकार के तहत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार थे। एनडीए सरकार की तरफ से कौन है? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार थे। वर्तमान में 10 अगस्त 2022 को आरजेडी और जेडीयू ने संयुक्त रूप से नई गठबंधन सरकार बनाई। इस गठबंधन सरकार में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार तथा उप मुख्यमंत्री कौन है? तेजस्वी यादव बने, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, बिहार की अर्थव्यवस्था किस क्षेत्र पर आधारित है? तो ये सभी को पता है, भारत में किसी भी अगर राज्य की बात करें तो सबसे ज़्यादा सभी कृषि पर ही डिपेंड है, ठीक है ना। तो बिहार की हो या फिर भारत की हो, अर्थव्यवस्था क्षेत्र जो है आधारित है, तो ये आपका आधारित है कृषि पर, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है आपका, <clears throat> अच्छा, यहाँ पे बात करें तो बिहार में कृषि उत्पादन में नियोजित जनसंख्या का प्रतिशत लगभग 80% कृषि में लोग हैं, जो राष्ट्रीय औसत से बहुत अधिक है। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में बिहार की जीडीपी रैंक क्या है? बिहार के जीडीपी क्या है? जीडीपी रैंक क्या है भारत में बिहार की 2020-21 के अनुसार पूछा है। तो ये बताए 20-21 के अनुसार चौदहवां है, लेकिन हमें देखना है किसका, 22-23 के अकॉर्डिंग। तो इसके बारे में भी आएगा आपका अलग से, मैं सर जो है आर्थिक और सर्वेक्षण के टॉपिक लेकर आऊँगी और बजट का, ठीक है ना, अलग से बात लेकर आऊँगी। बात करें हम जो है अगले क्वेश्चन की, भारत में यहाँ पे बात की गई थी भारत में बिहार की जीडीपी रैंक की, और यहाँ पे बात की जा रही है भारत में बिहार की जीडीपी रैंक प्रति व्यक्ति क्या है, प्रति व्यक्ति क्या है, तो ये तैंतीसवां प्रति व्यक्ति क्या है, तैंतीसवां रैंक है जीडीपी में। प्रति व्यक्ति आय का उपयोग किसी क्षेत्र के लिए औसत प्रति व्यक्ति आय निर्धारित करने और जनसंख्या के जीवन स्तर और जीवन की गुणवत्ता का मूल्यांकन करने के लिए किया जाता है। बात आ गई समझ में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अच्छा, हमसे ना कुछ ना कुछ गड़बड़ होता ही रहता है, ठीक है ना। हाँ, कहाँ पर गया, ओके, हम्म, एक मिनट, यहीं पर थे ना जी। तो यहाँ पर अगर बात करूँ मैं 59 क्वेश्चन, 58 क्वेश्चन की, तो 58 क्वेश्चन में आपकी बात की गई है क्या कि मान बिहार का जो है आपका मानव सूचकांक, ठीक है ना, बिहार के मानव सूचकांक रैंक क्या है, मानव विकास सूचकांक रैंक बिहार में, तो ये है आपका छत्तीसवां है। 2017-18 के अनुसार बिहार की मानव बिहार की मानव विकास सूचकांक रैंक कितनी है, छत्तीसवां रही है। इस संदर्भ में शीर्ष स्थान किसका है, केरल का है मानव विकास सूचकांक में। अब बात करें तो ये हमें जो है उस टाइम के पेपर की बात थी 2022 में जो हुई थी, लेकिन अब हमें बात करनी है यहाँ पे। अगर बात करूँ वर्ष 2021 में भारत में बिहार की मानव विकास सूचकांक कितनी थी, चौंतीसवां थी, तो ये छत्तीसवां दिया है, लेकिन ये क्वेश्चन आपका यहाँ पर ऑप्शन गलत है, क्वेश्चन गलत नहीं है, ऑप्शन गलत है। तो यहाँ पे ये 2017-18 के अनुसार दे दिया है, जबकि यहाँ पे होना चाहिए था चौंतीसवां, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे पेपर 2022 में हुआ था तो ये 2021 का पूछेगा, तो 2021 के अनुसार चौंतीसवां हो जाएगा। और अब आपको ये क्वेश्चन नहीं पढ़ना है, बल्कि इसी क्वेश्चन पर आपको देखना है कि तेईस में इसकी जो है 2023 में इसका क्या रहा है मानव विकास सूचकांक बिहार का, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन की बात करूं, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार का लिंगा अनुपात क्या था? तो ये था आपका 918, ठीक है, 918 था। किसने पर? तो ये था आपका 1021 कितना था जिसका लिंगानुपात। जबकि बिहार का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला गोपालगंज है। सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन है? गोपालगंज। इसका लिंगानुपात कितना है? 1021। और सबसे कम है तो ये है मुंगेर का सबसे कम है लिंगानुपात और इसका है 876। सबसे ज़्यादा गोपालगंज में एक, एक हज़ार इक्कीस लिंगानुपात है और सबसे कम मुंगेर में 876 है। बात करें हम अगले क्वेश्चन की, और ये भी आपका बिहार आर्थिक सर्वेक्षण आप देख रहे हैं बार बार ये क्वेश्चन आ रहा है, इसका मतलब हमें इसका अलग से पढ़ना पड़ेगा और यहाँ पे इसको पढ़ना बेकार है। अगले क्वेश्चन की बात करें, बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो पहले मुख्यमंत्री श्री कृष्णा सिन्हा थे। बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? श्री कृष्णा सिन्हा। बिहार के राज्य, बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह चुने गए 1946 से 1961 तक, लगभग 14 वर्ष 10 माह तक यह पद पर अपने रहे। वर्तमान में बिहार के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो ये हैं नीतीश कुमार, ठीक है। चलिए, तो ये थे आपका 31 क्वेश्चन, और आपका कल से लेके आज का दो क्लास में आपका कम से कम साठ इकसठ क्वेश्चन आपके हो गए हैं। और जितने भी आपके अभी तक बचे हैं बिहार, ये बिहार जीके और बिहार जीके जीएस का है, तो यहाँ पे सिर्फ स्पेशल बिहार का रहने वाला है, ठीक है ना। तो जिन्होंने भी पिछली क्लास नहीं देखी है प्लीज़ जाकर क्लास देख लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिएगा। कैसी लगी क्लास कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।